यदि आपने अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं किया है तब आपको एक हज़ार रुपये का जुर्माना लग सकता है। इनकम टैक्स एक्ट 1961 के सेक्शन 234H में इसका प्रावधान किया गया है, जिसमें बताया गया है कि आयकर दाता यदि अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं करते हैं तब इनसे एक हज़ार रुपये का जुर्माना वसूला जाए। अपने पैन को आप आधार से दो बहुत ही आसान विधियों से लिंक कर सकते हैं, जिसमें पहली विधि एसएमएस के माध्यम से, जिसमें आपको 567678 या फिर 56161 पर एसएमएस करना होता है। एसएमएस में आपको आधार नंबर और पैन नंबर की डिटेल फिल करके इसे इन नंबरों पर सेंड करना होता है, जिससे आप अपने पैन को आधार से लिंक कर सकते हैं। वहीं दूसरी विधि, जिसमें आपको इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, जहां से आप अपने पैन को आधार से लिंक कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि कैसे हम अपने पैन को आधार से लिंक कर सकते हैं। देखते हैं स्क्रीन पर।
इनकम टैक्स डिपार्टमेंट द्वारा पैन को आधार नंबर से लिंक करने की अंतिम तिथि 30 जून 2021 निर्धारित की गई है। अब आप अपने पैन को दो आसान विधियों के माध्यम से अपने आधार से लिंक कर सकते हैं, जिसमें पहली विधि आपको एक एसएमएस करना होगा और एसएमएस बॉक्स में आपको सबसे पहले टाइप करना है अपना आधार नंबर, जो कि 12 डिजिट का होता है। आधार नंबर फिल करने के पश्चात स्पेस देना है और आपको अपना पैन नंबर इसमें फिल करना है और इस मैसेज को आपको 567678 या 56161 पर सेंड कर देना है। जैसे ही आप मैसेज सेंड करेंगे आपका पैन आधार से लिंक हो जाएगा। हालांकि अभी इन नंबरों पर मैसेज सेंड नहीं हो रहे हैं। आइए हम देखते हैं दूसरी विधि, जिसके माध्यम से हम अपने पैन को आधार से लिंक कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। तो सबसे पहले अपने मोबाइल या कंप्यूटर में किसी भी ब्राउज़र को ओपन करें। ब्राउज़र के ओपन होने पर इसके एड्रेस बार में आपको टाइप करना है income tax India e filing dot G O V dot in. इतना टाइप करने के पश्चात इसे सर्च कर लेना है। सर्च करते ही हम इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे, जहां कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमें दिखाई देगा। अब कंटिन्यू टू होम पेज इस ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के पश्चात लेफ्ट कॉर्नर पर कुछ ऑप्शन हमें दिखाई देंगे। इनमें एक ऑप्शन हमें दिखाई देगा लिंक आधार, हमें इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन हो जाएगा, जहां सबसे पहले हमें अपना पैन नंबर फिल करना है। इसके पश्चात हमें आधार नंबर फिल करना है और नेक्स्ट बॉक्स इस पर हमें अपना नाम फिल करना है और नाम जो आधार कार्ड में लिखा हुआ है सेम वैसे नाम हमें यहाँ पर फिल कर देना है। तो हम इंफॉर्मेशन फिल कर लेते हैं। इसके पश्चात इसमें नेक्स्ट ऑप्शन है I have only Year of birth in Aadhaar card, अर्थात यदि आपके आधार कार्ड में आपकी डेट ऑफ बर्थ का केवल सन यदि फिल होगा तब आपको इस चेक बॉक्स पर टिक करना है। यदि आपका पूरा डेट ऑफ बर्थ इसमें लिखा हुआ है तब आपको इसे ऐसे ही रहने देना है। इसके पश्चात नेक्स्ट जो इसमें ऑप्शन है I agree, इसके सामने जो चेक बॉक्स है इस पर टिक कर देना है और जो, अ, कैप्चा लिखा हुआ है इसे इस बॉक्स पर हमें फिल करना होगा। तो हम, अ, कैप्चा फिल करते हैं। अपनी सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर देने के पश्चात इसमें लास्ट में एक ऑप्शन हमें दिखाई देगा लिंक आधार, हमें इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही यहाँ पर मैसेज आ जाएगा कि your request has been sent to U I D A I for validation of Aadhaar, अर्थात आपकी जो रिक्वेस्ट है पैन से आधार को लिंक करने की वो, अ, सेंड हो चुकी है। Please check the status later, अर्थात कुछ समय के पश्चात आप इसका स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका पैन नंबर आधार नंबर से लिंक हुआ है या नहीं। स्टेटस चेक करने के लिए आपको फिर से इसी ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जो ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है लिंक आधार, इसी ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे और अपनी इन्फॉर्मेशन फिल करेंगे, यदि, अ, आपका पैन नंबर आधार से लिंक हो गया होगा तब इसमें रेड से एक मैसेज आ जाएगा कि आपका पैन नंबर आधार से लिंक हो चुका है। तो ये थी पैन को आधार से लिंक करने की एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो पसंद आए तब इसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you.